नमस्ते, आप सभी का स्वागत है आज के इस रात्रिकालीन कार्यक्रम में। और आज हम थोड़ा सा डॉक्टरी करेंगे, या डायग्नोसिस करेंगे सर जी की, और उस डायग्नोसिस के लिए और उपाय सुझाने के लिए हमारे साथ हैं Omkar Chaudhary जी और Vijay Sardana जी। आप दोनों का स्वागत है आज, आज के इस कार्यक्रम में।
नमस्कार।
ये Kejriwal को कौन सी बीमारी है ओंकार जी?
<laughs> एक कट्टर ईमानदार, एक बेहद शरीफ, भारत को बदलने की तमन्ना रखने वाली एक शख्सियत, और कितने लोग पीछे पड़े हुए हैं इस निरीह प्राणी के, जो मतलब इ-, इतने बड़े-बड़े मंसूबे बना करके आया था कि मुझे सब कुछ बदल देना है, राजनीति की परिभाषा बदल देनी है, भारत को नंबर एक बनाना है, और जितनी गंदी मछलियां हैं राजनीति में अलग-अलग दलों में, उन सब को निकाल करके इस तालाब से बाहर फेंक देना है ताकि वो तड़प तड़प करके मर जाएं। अब वो सब तो करने नहीं दे रहे हैं लोग उनको। कभी सीबीआई को पीछे दौड़ा देते हैं, कभी ईडी को पीछे लगा देते हैं। अलग-अलग राजनीतिक दलों के लोग भी उनको निरुत्साहित करते हैं, उनके पीछे पड़े रहते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस, और अब तो हद हो गई। ठीक है, मेन स्ट्रीम का मीडिया जो है वो मोस्टली अरविंद Kejriwal ने अपनी जेब में रख लिया था, लेकिन अब ये यूट्यूबर पीछे पड़े हुए हैं, पता नहीं कहाँ कहाँ से आ जाते हैं। और अपनी
यहाँ तो तीन यूट्यूबर ही बैठे हुए हैं।
तो वो जो हैं वो अरविंद Kejriwal के पीछे पड़ गए हैं। तो मुझे लगता है कि उनके साथ बड़ा अनजस्टिस हो रहा है, ठीक नहीं है। एक बेहद शरीफ किस्म के, बेहद कट्टर किस्म के एक ईमानदार आदमी के पीछे इस तरीके से पड़ा जाए, और जब ऐसी सिचुएशन आ जाती है, मतलब उनके मन में तो बहुत कुछ करने की थी ना, अल्टीमेटली प्रधानमंत्री बनने की भी उनकी हार्दिक इच्छा थी, जो लोग पूरी नहीं होने दे रहे हैं। कुछ तो इस देश की जनता ही बेवफा है। 2014 में भी उन्होंने काफ़ी प्रयास किया था, 434 लोकसभा सीटों पर अपने प्रत्याशी खड़े कर दिए थे। ये अलग बात है कि बाद में उन्होंने योगेंद्र यादव के सिर पर जो है जूते मारे, ये कह करके कि इसकी सलाह से मैंने 434 प्रत्याशी उतार दिए थे, वरना मैं तो अपनी औकात जानता हूँ कि क्या थी मेरी। तो 2014 में नहीं चल पाए, बनारस में भी नहीं जीत पाए थे, हार गए, षड्यंत्र करके हरवा दिए। कुछ विपक्षी दलों ने, कुछ दूसरे लोगों ने और कुछ बनारस की जनता ने उनका साथ नहीं दिया। तो सभी मिलजुल करके इनके पीछे पड़े हुए रहे हैं। अब इसके बावजूद उनकी कामयाबी की प्रशस्ति तो हम लोग करते नहीं हैं। तीसरी बार दिल्ली के आखिर मुख्यमंत्री बने हैं, कुछ तो क्वालिटी होगी ना उनमें। और पंजाब में भी सरकार बना ही ली, तो ये उनकी मतलब विश्वसनीयता, उनके प्रति लोगों का अगाध विश्वास, ये सब तो दर्शाता ही है कि एक के बाद एक अलग-अलग राज्यों में उनको वोट ऑफ परसेंटेज भी ठीक-ठाक मिला और अल्टीमेटली अब तो आप नहीं कह सकते कि वो कोई हल्के-फुल्के नेता हैं, आखिर राष्ट्रीय पार्टी के अध्यक्ष हैं वो, संयोजक हैं वो, तो उनको सीरियसली तो लेना पड़ेगा ना। अब कोई उनका 45 करोड़ का जो है बंगले के रिनोवेशन का लेकर के आ जाता है और धारावाहिक रूप में उसको चलाता है। कोई सत्येंद्र जैन की बात करने लगता है, कोई मनीष सिसोदिया की बात करने लगता है, और अब तो सीबीआई इनको भी डरा रही है। इनको बुला लिया पूछताछ के लिए, साढ़े नौ घंटे इनसे इंट्रोगेट किया सीबीआई ने। ये ठीक बात नहीं है। तो अरविंद Kejriwal के साथ जो कुछ उनको काम करने नहीं दिया जा रहा, वो दिल्ली की इतनी सेवा करना चाहते थे, दिल्ली को पेरिस बना देना चाहते थे। अब आप देखिए, ना तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उनको काम करने देते, अक्सर आकर के उनकी कलम पकड़ लेते हैं, फाइलों पे सिग्नेचर नहीं करने देते। एलजी का ये हाल है कि चाहे अनिल बैजल हो, चाहे नजीब जंग हो, या अब ये सक्सेना साहब आ गए हों, एक के बाद एक सारे एलजी इनके पीछे पड़े हुए हैं, मतलब काम नहीं करने दे रहे उस आदमी को। तो ऐसी स्थिति में वो पत्रकारों को गिरफ्तार नहीं कराएंगे तो क्या कराएंगे। अभी एक सिरे से उन्होंने शुरू किया है, पंजाब में एक हत्या चढ़ गई उनके, टाइम्स now Navbharat की पत्रकार। अब देखिए आगे अगर आप लोग नहीं काम करने देंगे तो ये गाज तो बहुतों पे गिरेगी अभी।
ये तो बड़ा शोचनीय विषय है कि सड़जी जैसे कट्टर ईमानदार, अब इसमें ये नहीं समझ में आ रहा है कि ये जो ईमानदार की परिभाषा है ये वो वाली तो नहीं है जो ईमान का असली मतलब होता है। आपको पता होगा विजय जी, ईमान का मतलब होता है फेथ इन इस्लाम, तो ईमानदार जब उन्होंने कहा मैं कट्टर हूँ और ईमानदार हूँ, तो इसका मतलब तो ये हुआ कि वो इस्लाम के कट्टर फॉलोअर हैं। लिटरल मीनिंग तो इसका यही होता है। अब आप ये बताएँ कि जो भी उनके कार्यकलाप हैं उससे लगता भी यही है कि वो इस्लाम के ही कट्टर फॉलोअर हैं, बाकी तो और वो कुछ करते दिखते नहीं।
आपने सबसे पहले सर आपके और ओंकार जी को और सभी दर्शकों को मेरा प्रणाम। देखिए, आपने एक ओंकार जी से सवाल पूछा था कि आपको क्या लगता है इनकी तबीयत ठीक है, नहीं है, हालचाल कैसा है। देखिए सर, मेरा एक्सपीरियंस तो वेटनरी साइंस का है। तो सर मैं आपको बता सकता हूँ कि हमारे यहाँ जो पेशेंट आते हैं ना, वो बोल नहीं सकते, आपको सिर्फ उनके हाव-भाव से समझना होता है। तो इसीलिए हम थोड़ा-सा आसानी से इन चीज़ों को समझ पाते हैं कि चल क्या रहा है। और कभी-कभी ये लगता है कि दिल्ली सरकार के जो वर्ल्ड क्लास हॉस्पिटल हैं, उसमें Kejriwal साहब का एक बार थॉरो साइकेट्रिस्ट डिपार्टमेंट में एक बार, जिसे मैं कहूँगा कि प्रॉपर उनका डायग्नोसिस हो जाए, ऐसा नहीं हो कि बाद में ये मर्ज इतना बढ़ जाए कि लाइलाज हो जाए। तो मैं क्योंकि उनका शुभचिंतक हूँ, तो मैं तो यही कहूँगा कि वो जितनी जल्दी डायग्नोसिस हो जाए उतनी जल्दी स्वास्थ्य लाभ हो पाएगा। तो एक तो स्थिति ये है सर। और रही बात दूसरी की, जब हम कट्टरता की बात करते हैं तो सर कट्टरता की बात तो वहीं की जाती है जहां पे स्कोप ऑफ डिस्कशन नहीं होता है, क्योंकि फिर आप एक रिजिड लाइन लेके चल रहे हैं, वहां पे फिर कट्टर आदमी डेमोक्रेसी में नहीं हो सकता है, क्योंकि डेमोक्रेसी में तो you have to have a space for the opposite view या डिफरेंस ऑफ ओपिनियन। अब आप ये कह रहे हैं कि नहीं जी, हम तो इतने कट्टर हैं कि हम तो अल्टरनेट व्यू को रिस्पेक्ट ही नहीं देंगे, तो सर फिर इसका मतलब तो बहुत क्लियर है कि हमें डेमोक्रेसी पे विश्वास नहीं। और अब आप कहेंगे कि नहीं वो तो इलेक्टेड हैं, तो इलेक्टेड तो होते हैं लोग। ऐसे तो दुनिया में बहुत सारे देश हैं जहां सो कॉल्ड इलेक्शन के नाम पे लोग सत्ता में आते हैं और बाद में उसी जनता को और उसी समाज के खिलाफ काम करते हैं। ये तो इतिहास भरा पड़ा है इन बातों से। तो सवाल अब ये है कि इस पूरे प्रोसेस के अंदर जो कट्टरता वो दिखा रहे हैं उसका ऑब्जेक्टिव क्या है? क्या कट्टरता सिर्फ सत्ता तक है, या कट्टर बार-बार कहना इसलिए जरूरी है कि जो बाकी इनके कट्टर अनुयायी हैं वो इनके साथ अपने आप को एसोसिएट कर सके?
क्योंकि कट्टर जो चीज होती है वो रेडिकलिज्म का एक रूप होता है। तो आप रेडिकली ऑनेस्ट हैं या आप ऑनेस्ट हैं ये नहीं पता। तो आप जब इस बात को ये कह रहे हैं कि हम कट्टर हैं, तो कट्टर में तो सर फिर डेमोक्रेसी में स्पेस होता नहीं। हमें तो आप सिर्फ ईमानदार व्यक्ति दे दो, कट्टर ईमानदार नहीं चाहिए।
देखिए, ईमानदार की तो वो है जो मैंने बताई है।
तो इतना नहीं नहीं, आपने जो बताई है वो आपने डेमोक्रेटिक परिभाषा बताई है ना सर। मैं तो ये कह रहा हूं कि हमें कट्टर ईमानदार नहीं चाहिए, हमें मात्र ईमानदार इंसान दे दो, हमारा काम हो जाएगा। क्योंकि जब आप कट्टरता की बात करते हैं तो उसके साथ बहुत सारा बैगेज साथ में आता है और वो बैगेज हमको नहीं चाहिए। तो ये मेरा कहना था कि क्यों कट्टर ईमानदार की परिभाषा से मैं कंफर्टेबल नहीं हूं। मैं सिर्फ इस बात को ये कह के जा रहा हूं कि भाई as a student of science मेरा ये कहना है कि आप मुझे एब्सोल्यूट सिंपल भाषा में कहो कि यह आदमी ईमानदार है। ये मुझे मत बताइए कि ये 90% ईमानदार है या 80% ईमानदार है या 30% ईमानदार है, क्योंकि ईमानदार इज ए एब्सोल्यूट टर्म। और बाकी रही बात की कट्टर ईमानदार, तो मतलब कंप्लीट के ऊपर भी कुछ होता है वो मुझे नहीं पता है, क्योंकि उसका कोई साइंटिफिक लॉजिक समझ में नहीं आता। तो इसीलिए जो आदमी अपने आप को कट्टर ईमानदार बोलता है, मैं उस आदमी को थोड़ा सा सस्पिशियन से देखता हूं कि ये आदमी बियॉन्ड लॉजिक क्यों जाना चाह रहा है। बस इतना सा मेरा एनालिसिस है जब आपने कहा कि ये कट्टर ईमानदार
जी हाँ, नहीं मैं तो कह रहा था कि वो ईमानदार जो है वो कट्टर इसलिए है क्योंकि वो ईमानदार की जो असली परिभाषा है वो इस्लाम से आती है। ईमान का मतलब होता है फेथ इन इस्लाम। खैर उसको छोड़ते हैं, चलते हैं हम ओंकार जी के पास। ओंकार जी, ये शीश महल के ऊपर इतना हल्ला क्यों है, हाय तौबा क्यों है? मैं तो अगर देखूं तो वो केसीआर ने जो अपने घर बनवाए हैं वो तो मेरे ख्याल से 100, 200, 300 करोड़ के भी होंगे, कोई कुछ नहीं कहता उनके बारे में।
एक्चुअल में क्या है कि इनसे एक गलती हो गई शुरू में और उसका नतीजा ये भुगत रहे हैं। इन्होंने शुरू में, जैसे एक आम आदमी कहता ही है हमेशा कि भाई मुझे तो कुछ नहीं चाहिए, बस दो सूखी रोटी मिल जाए और सोने के लिए एक खाट मिल जाए, चारपाई मिल जाए, और मुझे क्या चाहिए, मुझे तो समाज की, परिवार की, देश की सेवा ही करनी है। तो कुछ वैसा ही भाव लेकर के अरविंद Kejriwal जैसे संत जो हैं वो राजनीति में आ गए थे। इनके जो गुरु थे श्रद्धे अन्ना हजारे साहब, उन्होंने इनको रोका भी था कि तुम कहाँ गंदगी में जा रहे हो, वहाँ तो पैसे से सत्ता और सत्ता से पैसा इसी में उलझ करके लोग रह जाते हैं। पर इनके मन में, इनके हृदय में जो देश के प्रति, समाज के प्रति, दिल्ली के प्रति भावनाएँ थी सेवा करने की, तो ये अपने आप को एक्चुअल में रोक नहीं पाए। और उस समय भावावेग में इन्होंने ये कह दिया कि भाई ना मैं गाड़ी लूँगा, ना मैं बड़े बंगले में जाऊँगा, ना मैं सुरक्षा लूँगा, और हम तो आ, सिंपल आदमी हैं और आम आदमी हैं। आम आदमी हैं मतलब आम आदमी पार्टी है तो आम आदमी है। उस समय ये सिर पर टोपी भी लगाया करते थे, एक मफलर भी डाला करते थे आम आदमी की तरह, अपने साइज से दो तीन इंच बड़ी कमीज भी पहनते थे, जैसे आम आदमी हमें रेहड़ी पर, ठेले पर इस तरह के मार्केट में खरीदारी करते मिल जाते हैं। ढीली ढाली सी पैंट बिना मतलब प्रेस की हुई, एक टूटी फूटी सी चप्पल पहन करके भी ये पंद्रह अगस्त और छब्बीस जनवरी के समारोह में पहुँच जाते थे। पर लोगों ने इनको सीरियसली उस तरीके से लिया नहीं कि ये कितने सिंपल आदमी हैं। मतलब चीफ मिनिस्टर बनने के बाद भी मफलर डालते हैं आम आदमी की तरह, और जो कुछ कह रहे हैं उस पर यार भरोसा कर लो। पर जबरदस्ती जो है, जो शासन में बैठे हुए अधिकारी हैं और जो दूसरे लोग हैं और जिनका आपने जिक्र किया केसीआर वगैरह, जब आप दूसरे राज्यों के मुख्यमंत्रियों से मिलते हैं तो वो मुख्यमंत्री आपके कान में क्या-क्या कहते हैं, या ये हमें और आपके तो पता चलता नहीं है। तो हो सकता है केसीआर ने ये कहा हो, भाई क्या कर रहे हो Kejriwal जी, आप अगर सिंपल घर में रहोगे, दो कमरों के फ्लैट में रहोगे, तो कल को तेलंगाना की जनता भी हमें जूते मारेगी, ये कहेगी कि जब Kejriwal जी दो रूम के कमरे में रह पा रह रहे, मजे से रह रहे हैं, अपने बच्चों के साथ रह रहे हैं, तो आप क्यों नहीं रह सकते, आप इतने महँगे घर क्यों बनवा रहे हैं। तो कई बार करना पड़ता है। अब ठीक है, उन्होंने बनवा लिया तो कौन सा अपराध कर दिया? सारे मुख्यमंत्रियों के बंगले जो हैं वो करोड़ों करोड़ों में बने हैं, तो इन्होंने भी थोड़ा सा खर्च करवा लिया। अब जब ये चुनाव प्रचार के लिए जाते थे, रोड शो करते थे, तो इनको थप्पड़ पड़ जाते थे। तो आप थप्पड़ से बचने के लिए सुरक्षा लेंगे कि नहीं लेंगे, या इसमें भी इन्होंने कोई अपराध कर दिया? भाई कम से कम आप आप इतनी सुरक्षा तो लेंगे। दूसरे जो वैगन are का जिक्र करते हैं लोग कि साहब पहले तो वैगन are में चलते थे, वो नीली सी थी, फिर बड़ी गाड़ी ले ली, आजकल तो पूरे काफिले के साथ चलते हैं। तो वो भी देख लिया करके इन्होंने।
कुछ इनाम मिला क्या कहीं से, या किसी ने कोई प्रशस्ति पत्र दिया क्या, या मोदी सरकार ने इनको भारत रत्न दिया क्या? ना इनके साथियों को दिया। अब वो सत्येंद्र जैन ने इतना बेहतरीन काम किया है मोहल्ला क्लिनिक पर, दुनिया के अलग-अलग देशों के लोग देखने के लिए आ रहे हैं, लेकिन ना तो यहाँ का मीडिया सीरियसली लेने को तैयार मोहल्ला क्लिनिकों को, ना यहाँ के प्रधानमंत्री इनको भाव देने को तैयार। अब मनीष Sisodiya ने कितने बेहतरीन मतलब स्कूल बनवा दिए हैं, लेकिन कोई उनकी तारीफ करने को तैयार नहीं है। Arvind Kejriwal ji 24/7 काम कर रहे हैं, दिल्ली की सेवा इतने पूरे मनोयोग से कर रहे हैं, लेकिन कोई उनको उनकी प्रशस्ति करने वाला नहीं है। तो ऐसे में जो है अब आदमी जो है फ्रस्ट्रेटेड नहीं होगा तो क्या होगा? वही कंडीशन जो है उनके सामने पैदा कर दी गई है।
विजय जी, ये जो Sheeshmahal के बाद का जो प्रकरण हुआ है पंजाब में, लुधियाना में, जिसमें एक पत्रकार को उठा लिया गया है कैसे बिल्कुल चार्जेस पे, वो क्या दिखाता है? ये जो बीमारी है अधिक बढ़ रही है।
सर, मैंने आपको कहा ना कि कुछ बीमारियाँ होती हैं वो वक्त के साथ-साथ बढ़ जाती हैं और अगर उसका इलाज नहीं हो तो फिर वो लाइलाज भी हो जाती है। अब देखिए, आप इस बात को समझिए कि आप लोगों ने ना Sheeshmahal को गलत ढंग से लिया है।
<laughs>
आप समझिए कि दिल्ली के अंदर पिछले जब से, मेरे को एक बात बताइए ईमानदारी से, जब से दिल्ली में लोटस टेम्पल बना है और अक्षरधाम मंदिर बना है, उसके अलावा दिल्ली के अंदर कोई टूरिस्ट स्पॉट बना क्या? नहीं बना ना।
<laughs> नहीं बना।
और आप बार-बार ये कह रहे हैं कि दिल्ली की इकोनॉमी को बढ़ाया जाए, तो सर जब एक कब्रिस्तान के ऊपर, जिस जो कब्रिस्तान है आप उसको ताजमहल बोल सकते हैं, क्योंकि कब्रिस्तान मतलब वहां तो कब्र है ना लाल ताजमहल में। जब आप समझिए इस बात को कि जब कब्रिस्तान के ऊपर पूरी दुनिया से लोग देखने आते हों कि कितनी सुंदर बिल्डिंग बनी है, तो सर एक जीते जागते सीएम का हाउस देखने के लिए लोग नहीं आएंगे, चाहे वो बाहर से ही देख के चले जाएं। आपको याद होगा बॉम्बे के अंदर अगर आप गए हों तो बॉम्बे में जहां पे जुहू में अमिताभ बच्चन का घर है, वहां भीड़ लगती है रोज। इवन जो लोग बॉम्बे में पहली बार आते हैं ना, वो भी जाके संडे को सुबह जब उनका एक वो दर्शन कार्यक्रम है, वो पांच सात मिनट के लिए आते हैं अपने फैंस को शक्ल दिखाने और हाथ हिलाने अपने गेट पे, और वो बाकायदा प्रोग्राम है उनका।
अब चाहे आदमी पूरी दुनिया से कहीं पे भी आया हो, अगर आप अमिताभ बच्चन फैन हैं तो आप संडे का वो स्लॉट निकालने की कोशिश करते हैं कि यार एक बार मैं पर्दे की जगह फेस टू फेस तो हो जाऊं। और हो सकता है कि उसके लिए उनको एक रात किसी फाइव स्टार होटल में रहना पड़े। तो सोचिए आप बॉम्बे की इकोनॉमी कितनी बढ़ रही है, just because of Amitabh Bachchan house and his location there. तो जब आप दिल्ली के सीएम का बंगला बनवाएंगे जो अपने आप में एक मॉन्यूमेंट हो, और सीएम साहब छत पे खड़े होके हाथ हिलाएं, आप समझते हैं कितना बड़ा एक 45 करोड़ क्या होता है सर? 45 करोड़ में तो आप हर हफ्ते इतने लोग ट्रेवल करेंगे दर्शन के लिए कि आपकी एयरलाइंस होटल्स के अंदर से आपको जीएसटी मिल जाएगा। तो इस बात को आपको थोड़ा विस्तार से समझना चाहिए। आप लोग ना बहुत मायोपिक व्यू में देखते हैं, आप लॉन्ग टर्म विजन नहीं देखते हैं। वो देश बदलने चले हैं। और ये तो कहा ही जाता है ना, चैरिटी बिगिंस एट होम। मैं कुछ और कर देता, फिर आप हमें उपदेश देते कि खुद तो गंदे से घर में रह रहे हो, देश सुधारने चले हो, पहले आप खुद को तो सुधारो। तो जब मैं खुद को सुधारता हूं तब आप कहते हैं कि आप खुद को सुधार रहे हो, आप देश नहीं सुधार रहे हो। तो मतलब we people of India are very crazy, इसीलिए हम लोगों को ना दुनिया भी रिस्पेक्ट नहीं देती है। तो ये बात हमको समझनी होगी। और रही बात कि जब से Sheeshmahal में इतना प्रकरण हुआ, अब आप सोचिए, आज से पहले किसी को पता लगा था कि वियतनाम में इतना बढ़िया मार्बल होता है? शाहजहां को भी नहीं पता था, नहीं तो वो भी ताजमहल में लगवा लेता। तो जब आप ग्लोबलाइजेशन की बात कर रहे हो, भारत दुनिया की आर्थिक व्यवस्था से जुड़ा हुआ है, जब हम इंटरनेशनल ट्रेड में हाथ नहीं बटाएंगे तो दुनिया में प्रॉस्पेरिटी कैसे होगी? और फिर आप बात करते हो बार बार कि वसुधैव कुटुंबकम। तो यार मैंने अपने एक दोस्त से मार्बल मंगवा लिया, आफ्टर ऑल दिल्ली के पास सरप्लस बजट है, उस पैसे का मैं करूंगा क्या? हर बार जब से हम सत्ता में आए हैं हमारे पास सरप्लस बजट है, हमें समझ ही नहीं आ रहा उसका करना क्या है। अब आप ये बोलते हैं कि सड़कें टूटी हुई है, वो एमसीडी का काम था, वो बीजेपी को करना चाहिए था। अब जी ट्वेंटी के लिए दिल्ली को आप ब्यूटीफाई कर रहे हो, तो हमने थोड़ी कहा था जी ट्वेंटी करो, मोदी जी लेके आए हैं जिम्मेवारी, तो खुद खर्चा करें, हमसे क्यों करवा रहे हैं, हमारे पास तो सरप्लस बजट है, तो हम उसका क्या करें। तो आपको जब तक जमीनी हकीकत नहीं समझ में आएगी, आप लोग एलिगेशन लगाएंगे। तो ये प्रॉब्लम हो गई है Kejriwal साहब को कि उनकी जो ऑनेस्ट अप्रोच है उसको कोई समझ नहीं पा रहा। और उस बौखलाहट में जब वो आज 50 मोहल्ला क्लिनिक इनॉग्रेट करने चले गए, जालंधर, तो वहाँ पे जब आप फिर पहुँच जाते हो वहाँ पे आपके पत्रकार लोग कि सर ये बताइए कि शीश महल का क्या हाल है। अरे भैया वो शीश महल दिल्ली में है, यहाँ मैं पंजाब में आया हूँ, मैं कुछ और काम करने आया हूँ, यू आर डिस्टर्बिंग. तो गुस्सा तो आएगा ना सर आदमी को। और जो आदमी अच्छे काम में रोड़ा अटकाता है, जो समाज के भले के काम नहीं होने देता, उसको हम क्या बोलते हैं? Anti social element. तो वो जो पत्रकार थी जो अच्छे काम में टांग अड़ाने के लिए गलत सवाल पूछ रही थी, तो वो तो एंटी सोशल एलिमेंट है। और एंटी सोशल एलिमेंट कानून के हिसाब से कहाँ होना चाहिए? जेल में। तो हमने तो सही जगह पहुँचा दिया उनको। तो सवाल अब ये है कि अगर पत्रकार एंटी सोशल एलिमेंट की तरह उल्टे सीधे सवाल करेंगे और भावनाओं को नहीं समझेंगे, चाहे आपका नाम भावना हो,
<laughs>
आप कैसे उम्मीद करते हैं कि हम इस तरह के गुनाह को माफ कर दें? और आफ्टर ऑल पुलिस किस लिए है? दिल्ली में आपने पुलिस दी नहीं तो हम कुछ कर नहीं पाए। अब पंजाब में पुलिस है, अगर उसका सदुपयोग नहीं होगा तो पुलिस का क्या फायदा? तो ये सब कॉम्प्लिकेटेड सब्जेक्ट है सर, जो आम आदमी के बस की बात नहीं है समझना। ये बड़े लोगों की बड़ी बातें हैं। हाँ, ये बात सही है, आम आदमी को चुपचाप टैक्स देना चाहिए, क्योंकि आप इस देश में पैदा हुए हैं और ये आपकी मजबूरी है यहाँ रहना। जब आप मजबूरी में रह रहे हैं तो टैक्स देना भी आपकी मजबूरी है। उसके बाद हम उसका क्या करते हैं, आपको क्या लेना देना। आप अपना काम करिए, हम अपना काम कर रहे हैं। तो ये बात है। और जो Kejriwal साहब कर रहे हैं वो बहुत सही है, क्योंकि इस मानसिक स्थिति में और क्या उम्मीद कर सकते हैं आप? कितना आदमी पेशेंस रखेगा सर? कभी ना कभी आफ्टर ऑल इंसान है, भगवान तो हूँ नहीं। कोशिश कर रहा हूँ कि थोड़े समय बाद गांधी जी से बड़ी स्टैचू दिल्ली के हर नुक्कड़ कॉर्नर पे लग जाए। हो सकता है कि हर मोहल्ला क्लिनिक के ऊपर एक स्टैचू भी लग जाए, तो पॉसिबल है, लेकिन अभी आप लोग उस दिशा में बढ़ने नहीं दे रहे हो। तो ये एक समस्या है। तो जो हो रहा है वो बिल्कुल उसी डायरेक्शन में हो रहा है जिस डायरेक्शन में सोचा गया था। तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं है। हाँ, जो लोग नासमझ हैं वो ये कहेंगे कि ये गैर कानूनी है, तो वो आपकी समझ हो सकती है। Kejriwal साहब के हिसाब से he is on the right track, he is doing what is destiny is telling him to do and he is the future of India. अब वो जेल के अंदर या बाहर वो मुझे नहीं पता।
<laughs> ओंकार जी, ये जो पत्रकार को पकड़ा गया लुधियाना में, जालंधर में नहीं शायद लुधियाना में,
जी लुधियाना।
हाँ, लुधियाना।
तो आप ये देखें कि अभी कुछ ही दिन पहले एक फर्जी सा प्रेस फ्रीडम इंडेक्स जारी हुआ है। उस प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत का स्थान अफगानिस्तान से भी नीचे है, पाकिस्तान से नीचे तो है ही। लेकिन जब इस प्रकार की घटना होती है तो ये सारे के सारे लोग चुप हैं जो इसको अफगानिस्तान से नीचे बता रहे थे। और आप इस घटना का मैं आज देख रहा था कि टाइम्स now और टाइम्स नवभारत के अतिरिक्त और किसी चैनल पे कोई विशेष चर्चा भी नहीं हो रही थी। तो क्या Kejriwal का जो इम्पैक्ट था वो केवल टाइम्स नाउ पर से ही हटा है, बाकी पर अभी भी कायम है? जिस जिस प्रकार से वो एडवर्टीजमेंट देके और सारी चैनल्स को और सारे प्रिंट मीडिया को खरीदा करते थे।
देखिए संजय जी, कुछ सीरियस बातें कर लेते हैं। जो रायता इस आदमी ने फैलाया है, राजनीति में भी, मतदाताओं के बीच भी, ये भी फ्री वो भी फ्री, और जिस तरीके से जो तौर तरीके साम दाम दंड भेद अपना करके जीत दर्ज की है, सरकार बनाई है दिल्ली में भी और पंजाब में भी, इसका खामियाजा तो आने वाली राजनीति और देश के लोग भी भुगतेंगे। वैसे ये भी नहीं है कि अरविंद Kejriwal फ्री फ्री बांटने वाले कोई पहले शख्स हैं, लेकिन इन्होंने चीजें बहुत गलत तरीके से की हैं और सीढ़ियां बना करके ये ऊपर चढ़े हैं। वस्तु स्थिति ये है कि दिल्ली में इन्होंने कुछ नहीं किया है। जो किया है वो केवल फायदा उठाने के लिए किया है। ऐसे काम कराए हैं जहां टेंडर वगैरह छोड़े जाते हैं, जहां हिस्सेदारी, जहां बटाई की गुंजाइश हो। पंजाब को जो चौपट करेंगे, कुछ हद तक कर दिया है, वो भी हमें भुगतना पड़ेगा, देश को भुगतना पड़ेगा, पंजाब की जनता को भुगतना पड़ेगा। दूसरी बात ये है कि जो एक उम्मीद रहती है, आपने उम्मीदें जगाई, लोगों ने आप पर भरोसा कर लिया, क्योंकि आप एक ऐसे आंदोलन के गर्भ से पैदा हुए जिसको समर्थन मिला था, खुला समर्थन मिला था लोगों का। वो आपने बहुत सारे लोगों के एक तरीके से दिल तोड़े हैं, आ, उनको बुरी तरीके से झकझोरा है। इनके जो संगी साथी थे, इनके शुरू के संघर्ष के जो इनके सहयोगी थे, उनके साथ इन्होंने क्या किया?
कई को तो लगभग लात मार करके बाहर निकाला है पार्टी से और खुद मुख्तियार बन करके बैठ गए, सर्वे सर्वा बन करके बैठ गए। ऐसे लोगों को ही अब इन्होंने पद बांटे जो यस मैन हैं और जो जैसे ये चाहते हैं वैसे करते हैं, और उसका खामियाजा भी अब लोगों ने भुगतना शुरू कर दिया है। भाई मनीष Sisodiya के साथ क्या हुआ है? यही तो हुआ है। तो ये और खुद भी ये बहुत चालाक बन रहे थे कि मैं तो किसी फाइल पर साइन करता नहीं हूँ, मेरी तो गर्दन पकड़ी नहीं जाएगी, मैं तो बच जाऊंगा। लेकिन ऐसा तो नहीं है ना कि आप चीफ मिनिस्टर हों और आप जिम्मेदारी और जवाबदेही से बच जाएं, क्योंकि जो भी नीतिगत फैसले होते हैं वो कैबिनेट ही फैसले लेती है। ये अलग बात है कि आपके ऊपर एक एलडी, एलजी भी बैठे हुए हैं और वो भी चिड़िया बैठाते हैं अपनी सहमति की, लेकिन जिम्मेदारी तो आप ही की बनती है। बीच में एक आध मामलों में एलजी को भी उन्होंने घेरने की कोशिश की थी, लेकिन नई शराब नीति में तो ये खुद ही फंसे हुए थे। इन्होंने तो एलजी को भी भरोसे में नहीं लिया और उसमें जो जो किया है वो सारा सामने है, जिसके जवाब ये भी नहीं दे पा रहे हैं। तो जो इनको बहुत महंगे घर में रहने की आदत पड़ गई है ना, अब इन्होंने 45 करोड़ तो केवल रिनोवेशन पर खर्च कर दिए, इससे भी महंगे घर में जाने वाले हैं। और पता नहीं सीबीआई राजघाट जाने का मौका अब इनको कब देने वाली है। लेकिन जिस तरीके से मनीष Sisodiya राजघाट होकर के गए थे हाथ हिलाते हुए और उनके आसपास तमाम पोस्टर बैनर थे, शिक्षा मंत्री तुझे सलाम और तुझे सैल्यूट, उसी तरीके से ये भी जिस दिन जाएंगे उस दिन दिल्ली भी देखेगी, देश भी देखेगा और शायद विदेश भी देखेंगे, देखेंगे। Arvind Kejriwal ने जितनी चालाकियां की हैं, कट्टर ईमानदार बताते हुए, साधारण आदमी बताते हुए, आम आदमी की टोपी पहन करके आम आदमी को ही टोपी पहना, पहनाने का जो काम इन्होंने किया है, और जिस तरीके से लोगों को एक तरीके से मैं कहूंगा कि छला है, तो वो चीजें। और जो आपका मूल सवाल था, देखिए मीडिया को इस तरीके से तो आज तक किसी ने नहीं खरीदा, और मैं ये नहीं मानता कि केवल जो है मीडिया हाउसेज को वो विज्ञापनों का ही पैसा गया होगा जो दिल्ली गवर्नमेंट ने जारी किया है। इनके पास बहुत पैसा आया है।
ऐसा भी पैसा आया है जो कहीं बही खाते में नहीं है। जिस तरीके से इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, इनके कार्यक्रम हो, इनका कुछ भी हो, वो अबाध तरीके से निरंतरता में लाइव दिखाया जाता रहा है मीडिया में, वो ऐसे तो नहीं होता है जब तक आपको टेबल के नीचे से पैसा ना पहुंचे। और जो बात आप कह रहे थे कि भावना किशोर की गिरफ्तारी हुई और उस पर केवल टाइम्स नाउ या नवभारत चैनल ही उसको दिखा रहा है और बता रहा है, तो अतीत में हम कई बार ये देख चुके हैं। अर्नब गोस्वामी को जब गिरफ्तार कराया था उद्धव ठाकरे ने, तब क्या हुआ था? तब तो जो स्वनाम धन्य यहाँ के सो कॉल्ड बड़े चेहरे, बड़े पत्रकार, जो एडिटर इन चीफ, जो ओनर हैं बड़े-बड़े मीडिया हाउसेज के, वो भी दुम दबा करके बैठे हुए थे। क्यों? अगर किसी भी मीडिया हाउस का एडिटर इन चीफ और ओनर तो छोड़ दीजिए, कोई एक सामान्य सा पत्रकार भी अगर गिरफ्तार किया जाता है और गलत तरीके से गिरफ्तार किया जाता है और सीधे-सीधे दिखाई दे रहा है खुली आंखों, भावना को जिस तरीके से गिरफ्तार किया गया है, ये तो बेशर्मी का अनूठा उदाहरण है। वो गाड़ी में बैठी हुई है, पिछली सीट पर बैठी हुई है, एक ड्राइवर गाड़ी चला रहा है, गाड़ी किसी को टच हो जाती है, लग जाती है, वो एक्सीडेंट हो जाता है। एक सामान्य सी क्रिया प्रक्रिया है वो होती है। आप भी अगर गाड़ी में पीछे की तरफ बैठे हैं, किसी को चोट लग गई है, तो खिड़की खोल करके आप भी नीचे उतर करके देखेंगे, ज़्यादा चोट तो नहीं लग गई है, कोई बात तो नहीं हो गई है। और जिसको गाड़ी टच हुई है वो थोड़ा गुस्से में रहता ही है। कुछ हॉट टॉक्स हो ही जाती हैं कई बार, वो कुछ कहता है, आप कुछ कहते हैं। ये सड़कों पर होने वाली आम घटनाएं हैं जो हम भी भुगतते हैं, आप भी भुगतते हैं, और जो दर्शक देखते हैं, देख रहे हैं, वो भी इसके कभी ना कभी साक्षी बने होंगे। लेकिन ये कहकर के कि साहब एक दलित महिला को टक्कर मारी, उसके ऊपर गाड़ी चढ़ा दी और फिर उसको अपशब्द कहे क्योंकि वो दलित थी, इसलिए एस सी एस टी में ये मामला दर्ज करो और इनको अंदर डाल दो। अरे आप में अगर हिम्मत है, आप में अगर दम है, तो आप टाइम्स समूह से टकराओ ना। उसकी एक छोटी सी पत्रकार जो अभी शायद ट्रेनी है, जिसकी उम्र अभी हार्डली 25 साल है, उस पर आप अपना गुस्सा निकालने की कोशिश कर रहे हो, उसको आप मोहरा बनाने की कोशिश कर रहे हो। मतलब इससे गिरी हुई हरकत और क्या हो सकती है? और जो हरकत अरविंद Kejriwal ने की है, उससे बुरी हरकत आज का सो कॉल्ड मेन स्ट्रीम का मीडिया कर रहा है।
आज कल अर्णब गोस्वामी के साथ हुआ था, आज भावना के साथ हो रहा है, कल को संजय दीक्षित Omkar Chaudhary के साथ हो सकता है, परसों किसी और के साथ हो सकता है। आप कहाँ ले जाकर के छोड़ेंगे मीडिया को? एक टाइम था, मुझे अच्छे तरीके से याद है, राजीव गांधी एक टेलीग्राफ बिल लेकर के आए थे जब वो प्राइम मिनिस्टर थे। दिल्ली की सड़क पत्रकारों से भर गई थी, पूरे राजपथ पर जो है पत्रकार ही पत्रकार दिखाई दे रहे थे। आज जो ये खेमेबंदी में मीडिया बंट गया है या बांट दिया गया है और जिन जिन तरह के लालचों में फंस गया है मीडिया, उसके चलते यही होगा संजय जी जो आज हमने देखा है। जी।
जी, मैं दर्शकों से अनुरोध करूंगा कि कृपया आप इस वीडियो को शेयर करें, इसको लाइक करें, आप हमें पत्रम पुष्पम के साथ Support करें और याद रखें दी मिलियन सब्सक्राइबर चैलेंज 20 मई तक आपको The Jaipur Dialogues को 1 मिलियन तक पहुंचाना है। इस समय हम 9,68,000 पर हैं, यानी कि 14 दिन और 32,000 सब्सक्राइबर्स। तो निश्चित रूप से हम जानते हैं कि The Jaipur Dialogues के जो दर्शक हैं और जो सब्सक्राइबर्स हैं वो कितनी क्षमता रखते हैं, हम जानते हैं, तो इसलिए आप निश्चित रूप से इस लक्ष्य को पूरा करवाएंगे। तो अब आइए अब हम Vijay Sardana जी के पास चलते हैं पुनः। विजय जी, ये जो तरह-तरह के केस चल रहे हैं उन पर थोड़ा अपडेट कराएं, मनीष और सत्येंद्र और वगैरह वगैरह, लेटेस्ट अपडेट क्या है?
सर, लेटेस्ट अपडेट तो ये है, जैसा हम सबने देखा है कि अभी तक उनको जमानत नहीं मिल पा रही और जितने भी आरोप पत्र दाखिल हुए हैं, अब उसमें एक नया डेवलपमेंट ये आ गया है कि ईडी की तरफ से जो चार्जशीट फाइल हुई है उसमें Manish Sisodiya का नाम एज ए एक्यूज्ड है। तो ये एक नया डेवलपमेंट है। अब जब
नहीं, दामाद जी का भी तो नाम आ गया ना, सुनो।
हाँ, वो उसमें आया है कि ही वाज प्रेजेंट there. अभी वो कार्रवाई आगे चलेगी। मेरा ये मानना है सर कि ईडी और सीबीआई के पास, ये मेरा अपना गट फील है, एविडेंस नहीं है इसलिए मैं कह रहा हूँ, मेरा अपना असेसमेंट और गट गट फील है। ईडी और सीबीआई के पास सारे एंड टू एंड दस्तावेज या एविडेंस आ गए हैं।
और सीबीआई और ईडी भी बहुत स्ट्रेटेजिकली जैसे जैसे जरूरत है वैसे वैसे दस्तावेज एक एक करके कोर्ट्स में दे रही है। जब ये खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस करके चिल्ला चिल्ला के कहते हैं कुछ नहीं मिला कुछ नहीं मिला, तो अगली चार्जशीट में एक नाम आ जाता है। फिर जो आदमी दूसरा चिल्लाने लगता है कि जी नहीं नहीं देखिए ये तो सब फर्जी केस है, तो अगली बार उसका खाता भी खुल जाता है। तो जो आदमी विचलित है कि मेरे को सरकारी मेहमान नहीं बनाया जा रहा है, उन सबको एक एक करके इनविटेशन दिया जा रहा है। तो कहने का मतलब यहाँ पे इतना सा है सर कि मुझे लगता है कि जिस तरह से डिजिटल फुटप्रिंट आज हैं और जिस तरह से इंपॉर्टेंट की विटनेसेस सीबीआई और ईडी के कटघरे में हैं, उनके साथ उन्होंने सारी चीजें उगलवा ली होंगी। और Kejriwal साहब को जब बुलाया गया सीबीआई द्वारा सरकारी चाय पिलाने के लिए अपने दफ्तर में, उसके बाद से आपने देखा होगा Kejriwal साहब की पब्लिक अपीयरेंस बंद हो गई है, क्योंकि उनको ये पता है कि वो छप्पन सवालों में इनके ऊपर छप्पन कीलें ठोक दी गई, अब वो निकलना मुश्किल है। तो बेहतर है एक कि आप पब्लिक अपीयरेंस से बचें, कि नहीं तो हर रोज, जैसा ओंकार जी भी कह रहे थे कि रोज प्रेस वार्ता होती थी, लाइव टेलीकास्ट होता था, तो अब वो सब बंद हो गया। दूसरा, उसके बाद जब तक उस झटके से संभल पाते, कुछ रणनीति बना पाते, मीडिया ने ये शीश महल का बखेड़ा खड़ा कर दिया। तो वो जो बची खुची जो स्पेस थी कि किसी तरह से हिम्मत करके बाहर आए, वो स्पेस अब खत्म हो गई। इसीलिए अब ना तो वो प्रेस से मिलना चाहते हैं, ना प्रेस कॉन्फ्रेंस करना चाहते हैं। अब सिर्फ क्योंकि आम आदमी पार्टी को प्रॉब्लम ये है कि जब तक टीवी में कैमरे में रोज आएंगे नहीं तो कहीं लोग नाम ही ना भूल जाएं कि कोई पार्टी थी या नहीं थी, इसलिए मजबूरी है कि जो इनके बचे हुए चार पांच अब अपॉइंटेड मिनिस्टर्स हैं, मतलब जो दो नए अपॉइंट हुए, उनकी जिम्मेदारी लगा दी है कि आप करें। तो कुल मिला के स्थिति ये है कि सारे के सारे केस अभी ऑन है, किसी भी केस में जजमेंट आया नहीं है, लेकिन जिस तरह से सीबीआई और ईडी की चार्जशीट्स में नाम ऐड होते जा रहे हैं, इसीलिए मैं कह रहा हूं कि पूरी की पूरी कड़ी ईडी और सीबीआई ने जोड़ ली है। और जिसका नाम आता है वो पहले दिन जरूर चिल्लाता है ये फर्जी है, फंसाया जा रहा है, लेकिन 48 घंटे बाद वो सब जोश खत्म हो जाता है, हवा निकल जाती है। क्योंकि जब वो ठंडे दिमाग से सोचते होंगे कि यार हम चिल्ला किस लिए रहे हैं, कल को मान लीजिए हम ज्यादा चिल्लाएंगे तो ईडी एक और कागज नहीं दिखा दे, तो फिर कहीं के नहीं रहेंगे। तो इसीलिए ये जरूरी है कि आप अपने बचाव में कट्टर ईमानदारी का एक बार स्टिकर खुद ही लगा लें, लेकिन उसका कोई अब मतलब रहा नहीं। तो कहने का मतलब ये है सर कि केसेस वहीं के वहीं हैं। और दुख की बात क्या है अभी बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जो अभी फाइल नहीं हुए हैं। मैं एक बात पहले दिन से बोल रहा हूं ओंकार जी और आपके शो में कि जितने भी इन्होंने आज तक एक्सपेंडिचर किए हैं टैक्स पेयर के पैसे से, आप उसका इन्वेस्टिगेशन करा लीजिए, आपको हर जगह घपला मिलेगा। क्योंकि देखिए, एक आदमी की टेंडेंसी होती है, एक आदमी जो झूठ बोलता है वो ऐसा नहीं है कि वो शाम को झूठ बोलेगा तो सुबह नहीं बोलेगा, वो घड़ी के हिसाब से नहीं बोलता, वो हर जगह झूठ बोलेगा, उसकी आदत है। जिस आदमी की खुराफात करने की आदत है वो हर जगह खुराफात करेगा। जिसे कहते हैं ना कि लोग मतलब कि चोर चोरी से जाए हेरा फेरी से नहीं जाए, तो आप ओपनली नहीं कर रहे हैं लेकिन खुराफात जारी रहेगी, ये रुक नहीं सकती। तो कहने का मतलब ये है कि अभी जितने डिपार्टमेंट बाकी हैं, अभी तो इनके एक मंत्री का नाम आना बाकी है। जिस तीन मिनिस्टर्स की कमेटी ने काम किया था लीकर पॉलिसी को अप्रूव करने का, अभी तो उसमें से दो जेल में हैं, तीसरे के नाम की तो कहीं अभी चर्चा हुई नहीं, that is Kailash Gehlot. अब वो भी तो मेंबर थे। तो जब एक क्राइम हुआ है, ऐसा कैसे हो गया कि आपने दो को अंदर लपेट लिया और एक को छोड़ दिया, तो उनका नाम भी आना है। फिर रही बात कि साहब पंजाब के अधिकारी बैठे थे लीकर पॉलिसी के लिए, तो क्या ये पंजाब और दिल्ली के बीच में कोई बाइलेटरल मीटिंग थी, कोई समझौता हो रहा था ऑफिशियल लेवल पे, तो उसके मिनट्स ऑफ मीटिंग बनने चाहिए, नहीं तो पंजाब के अधिकारी दिल्ली के डिप्टी सीएम के घर पे क्या कर रहे थे, ये अपने आप में सवाल उठ जाता है। और उस समय राघव चड्ढा क्या कर रहे थे, क्योंकि आईपीसी के हिसाब से अगर कहीं पे कॉन्स्पिरेसी हो रही है और आप वहां बैठे हैं तो आप भी गुनहगार हैं, अनलेस अनलेस अदरवाइज आपको ये प्रूव करना पड़ेगा कि मैं तो वहां चाय पिला रहा था, I was just a waiter, या मैं वहां बैठ के सब्जी काट रहा था, मुझे नहीं पता क्या चल रहा है वहां पे।
बिल्कुल।
तो कहने का मतलब ये है कि then you have to prove innocence. लेकिन आप उस मीटिंग में इंपॉर्टेंट पर्सन के रूप में सोफों पे बैठे हैं जहां चर्चाएं चल रही हैं, तो you are part of the conspiracy. तो ये एक नया डायमेंशन खुलेगा, इसमें कोई नई बात नहीं है। ये तो कानून कहता है जब आर्ग्यूमेंट्स बढ़ेंगे ये चीजें अपने आप सामने आएंगी, और उसके बाद फिर पूछा जाएगा कि पंजाब के उन अधिकारियों से कि भाई साहब आपको किसने बुलाया था, क्या एजेंडा था, कहाँ है मिनट्स, किसके कहने पे आप गए, आपने अगर पर्सनली गए तो टीएडीए पंजाब सरकार ने दिया या दिल्ली ने दिया या जेब से दिया। तो कहने का मतलब यह है कि अभी तो बहुत कुछ निकलना है सर, अभी तो शुरुआत है, अभी तो इसमें जिसे वो कहते हैं ना कि अभी तो ये स्क्रिप्ट के अंदर एक एक करके किरदार की एंट्री हो रही है, अभी तो पिक्चर शुरू नहीं हुई है। अभी तो आप ट्रेलर देख रहे हैं, जिसे कहते हैं कि भाई शुरू में जो टीजर होता है ना, ये तो वो चल रहा है अभी।
कि ये भी है, अच्छा थोड़े समय बाद ये भी है, ओके ये मेरे को पता नहीं था, अच्छा ये भी है। तो अभी तो सीबीआई और ईडी भी जनता को पूरा एंटरटेनमेंट दे रही, तो वहां पे भी वो सस्पेंस मूवी चल रही। तो कहने का मतलब ये है सर कि अभी तो इनकी प्रॉब्लम खत्म होने वाली नहीं है। और ये मुझे लगता है अगले दस साल, अब आप समझिए लालू प्रसाद जी का केस कब से चल रहा है, तो जब उनका एक केस था चारा घोटाला, वो आज तक खत्म नहीं हुआ। आप सब
पच्चीस साल तो हो गए उसको।
तो सर Kejriwal साहब तो कहेंगे जब लालू जी के पच्चीस साल हो गए तो मैंने तो बीस किए हैं, तो मेरा नाम तो बड़ी लिस्ट में आना चाहिए ना। आप मेरे को लालू से कंपेयर कैसे कर सकते हो, I am a bigger position holder. तो ये बात आपको समझ नहीं होगी। और फिर वो रहे अनपढ़, हम रहे पढ़े लिखे, तो we have to have a more sensitive और सोफिस्टिकेटेड वेज ऑफ डूइंग। तो जब आप एक क्रूड मेथड में पच्चीस साल लगा रहे हो तो सोफिस्टिकेटेड में कितने साल लगेंगे?
<laughs>
तो कहने का मतलब ये है सर कि अभी तो ये कहानी लंबी चलेगी, इस जिंदगी में तो इनको मुक्ति मिलने वाली नहीं है। और जितनी बार ये केसेस खुलेंगे और रोज नए खुल रहे, अब देखिए मजे की बात सर, आठ दस केसेस तो जो अभी तक पब्लिक डोमेन में आ गए जिसपे कार्रवाइयां चल रही है डिपार्टमेंटल, दोनों तरफ, एक तरफ सीबीआई एक तरफ ईडी, तो वही दस के दस केस, क्योंकि मनी मैटर है और करप्शन मैटर है, तो करप्शन सीबीआई देख रही है, मनी मैटर ईडी देख रहा है। तो अगर आप दस केस हैं तो दस सीबीआई के पास भी है, दस ईडी के पास भी है, तो टेक्निकली बीस हो गए। तो बीस केस लड़ने के लिए अगर आप रोज भी हियरिंग करें तो पूरा महीना तो वहीं बैठना है ना, लीव सैटरडे संडे आउट। तो अभी तो ये बहुत लंबी जानी है कहानी सर। तो अभी तो ये सीरियल बनना है पूरा इस पे, अभी तो उसके कई एपिसोड आने हैं, आप देखते रहिएगा। मैं तो ये कह रहा था, सोच रहा था एक दिन कि जब लालू जी थे तो मेरे एक कार्टूनिस्ट थे, आपको याद होगा, सुधीर तेलंग, बीकानेर के थे, मेरे मोहल्ले में ही रहते थे यहाँ पे दिल्ली में, हमारे नेबर ही थे।
हम्म।
तो एक दिन इवनिंग में वॉक कर, अनफॉर्चुनेटली is no मोर, तो एक दिन इवनिंग वॉक करते हुए उनसे बात हुई, कहते यार लालू जी के आने से ना हम कार्टूनिस्टों को बड़ा आराम हो गया, कुछ ना कुछ स्टोरी मिल ही जाती है, तो हम कार्टूनों की रोजगारी ना जो है, मतलब कि एंगेजमेंट और एम्प्लॉयमेंट लालू जी सिक्योर कर देते हैं। मुझे लगता है Kejriwal साहब ने हिंदुस्तान का जीडीपी बढ़ाने का ठेका ले लिया है वाया यूट्यूबर। तो आप देखिए।
<laughs> सही है। आइए अब हम चलते हैं दर्शकों के पास, दर्शकों के प्रश्नों पर ले लेते हैं। बड़े अच्छे अच्छे प्रश्न आए हैं दर्शकों के, तो देखते हैं दर्शक क्या पूछ रहे हैं।
ईशांत तिवारी जी कह रहे हैं वी ऑल आर रॉन्ग, एक बेईमान पूरी ईमानदारी से बेईमानी करता है और ऊपर से ए के इज कट्टर ईमानदार। He always said this and we all misunderstood it. <laughs> Omkar ji कट्टर ईमानदारी से वो काम कर रहे हैं जो करने आए थे।
हम्म, हम्म, हम्म। नहीं, मैं तो, मैं तो, मैं तो शुरू से ही कह रहा हूँ कि अरविंद Kejriwal जिस भावना से आए थे सेवा करने के लिए, लोग समझ ही नहीं पा रहे हैं और उनके पीछे पड़े हुए हैं। और कॉन्फिडेंस देखिए आप अरविंद Kejriwal का, वो, वो ये जो महल बनाया है उन्होंने, ये तो ये सोच के बनाया था ना कि मैं बहुत लंबे समय तक दिल्ली की सेवा करने वाला हूँ, और जब, अ, इतना लंबा समय मुझे लगना है दिल्ली की सेवा करने में, क्योंकि पेरिस कोई एक दो रात में तो बन नहीं जाती है। अगर आपने ये वादा कर दिया और एक बार संकल्प ले लिया कि मुझे दिल्ली को पेरिस बनाना है, तो वो बना करके ही रहेंगे। अ, इससे कम तो उन्हें कुछ मंजूर आज की तारीख में है नहीं। तो पेरिस बनेगा कब तक ये तो उन्होंने नहीं बताया, पर हाँ बनाएंगे। तो इसके लिए बहुत लंबा समय लग सकता है, 30 साल, 40 साल, 50 साल। तो उसके लिए एक ठीक-ठाक घर तो कम से कम रहना चाहिए। पर अगर सीरियस नोट में कहें तो ये जो कट्टर ईमानदार जी ने एक न्यारा बंगला बनाया है, मुझे लगता नहीं है कि इसमें ये ज़्यादा समय रहेंगे। और अगर मुख्यमंत्री पद से इनको इस्तीफा देना पड़ा और ये बड़े और महंगे घर में पहुंच गए Sisodiya और सत्येंद्र जैन के पास, तो फिर इनका परिवार भी नहीं रह पाएगा इस, अ, Sheeshmahal में। तो पता नहीं मतलब किसके भाग्य में लिखा है कि Sheeshmahal में आकर के जो रहेगा।
<laughs> जैसा विजय जी ने कहा था, इसको तो एक एग्जीबिशन के रूप में परिवर्तित म्यूजियम बना देना चाहिए।
म्यूजियम बना देना चाहिए,
Next, प्रभात प्रधान जी कह रहे हैं best recent example Maharashtra, when innocent people were harassed and tortured, that was the surest sign of self-destruction. Hope media groups serving corrupt political masters learn from this. ये उस भावना के अरेस्ट के संबंध में कह रहे हैं। निश्चित रूप से प्रभात जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, we completely agree. Ishan Tiwari ji कह रहे हैं one line on Omkar ji का सरकाजम, आपने हमारी बेइज्जती भी नहीं की और हमारा कचरा भी कर दिया।
<laughs> माफ़ी चाहूँगा अगर कचरा हुआ हो तो। पर
हाँ, हम तो इज्जत ही बढ़ा रहे थे।
नहीं, नहीं, हम तो सच्चाई दिखा रहे थे, वो अब कचरा निकल के आ गया तो हम क्या करें।
<laughs> Next, Venki S Pinnamaneni S D sir प्रणाम। Why no one has filed P I L yet? मुझे लगता है अभी लोगों के पास कागज़ नहीं है, जब तक कागज़ नहीं होगी तो पीआईएल कैसे लगेगी। Next, Kumar Kunal, wonderful roasting, धन्यवाद आपको। फिर प्रभात प्रधान जी फिर से, couldn't catch Amritpal but could catch an innocent lady. वाह, बिल्कुल सही बोला इन्होंने।
और शर्मनाक देखिए कि अभी 2-3 दिन पहले अरविंद Kejriwal जंतर मंतर पहुँचे थे और भारत की बेटियों की बात कर रहे थे। तो भावना किशोर भारत की बेटी नहीं है।
लेकिन उसके पहले उन्होंने Sheeshmahal के बाहर से पत्रकारों को धक्के दे के भगाया भी था।
जी, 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 बिल्कुल।
सर ये जो सवाल लिखा गया है that actually shows the competency कि भैया हम एक निहत्थी लड़की तक ही अपनी औकात दिखा सकते हैं एज ए पंजाब पुलिस, उसके आगे हमसे उम्मीद मत करो। टेररिस्टों को पकड़ना हमारा काम नहीं है, वो मोदी जी जाने और अमित शाह जाने। अपना काम तो सिर्फ वसूली करना है और लड़कियों को पकड़ना है, इसके अलावा डोंट एक्सपेक्ट बियॉन्ड।
<laughs> जी बिल्कुल सही है। तो इसी के साथ प्रश्न पूर्ण होते हैं और आज के इस कार्यक्रम को हम यहीं पर पूर्ण विराम करेंगे। आप सभी दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद। ओंकार जी आपको बहुत बहुत धन्यवाद। विजय जी आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।
नमस्कार, नमस्कार, बहुत धन्यवाद।
नमस्कार, वंदे मातरम।